कि अपनी फ्रीफार गेंपे न्यू बिगिनिंग केलेंडर करके इवेंट आ चुए जिसको में आपको एक्स्पिलिंग करके बताने आ रहा हो कि एक्चुली इवेंट में क्या क्या होने वाला है जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पार हो यहां पर पुझे कुझे कुझे आपको फ्लावर कर टोकान देख में रहा है तो गया यह एक्चुली क्या है मैं आपको एक्ष्पिलिंग करके बताने विपकोज इसमें आपको जो फ्रीवें मिलने माले हो कि जो आप से चोटे इस अगरा में चनल पर नहीं हो तो नीच आपको रेट कर लगा देखते हैं और आप सब जो इसको फॉलो मतलब इसकी जो सारे रिवोड्स ले रहे होंगे तो चलो आज का इवेंट देखते हैं पता नहीं वेंट लोड क्यों ले रहे हैं से नेट मैं सही हो कि तो आज आज जो अपने को डाम मिल चुका हो कि आई तिंग ये तो एक घंटे ख characterize high-kell नहीं को अबढ़ते हैं आज एक डाम माहर को मोटवि नहीं सब्सके लिए सेशरी एक बन्नी वाला वैकन यहां पर यहाँ आप देख सो यह जो में भी इसका आपको प्रीवीरिपय दिखा चुका है के साथ में स्केड़ बोर्ड भी मैं दिखा चुका और बोला भी तरह कि स्केड़ बोर्ड के चांसे यहां पर बनते हैं और यहां पर आपको जहें एलसी वाला बंडाले मैं रिक्मेंड करूंगा को कोई भी स्टॉप को मत लिया ना गाइस स्केड़ बोर्ड भी इतना खास नहीं ना है इसमें कोई एनिमिशन देखने मिलता है और ना है एक दम स्केड़ अब बात करते में टॉपिक है जिसके लिए मैंने आप वीडियो बनना यह जो कि अपना दन्यू बेइनिंग कैलेंडर के ओके तो अभी में इसको एक्सलेंड कर आप लोग इंडर की यहां पर पांच दिया जा रहे जिसके अपना बर्मुन टू पॉइंट उन्हां जो है वह भी अपने को खेलने के लिए अवेलिबल हो जाएक तो वह यहां पर दिया जा रहे तो यहां पर आपको फ्लावर का यहां पर पॉइंट तो पोइंट क्राइब में मिलेगा उसके बदले यहां पर आपको जी हां पर किया करना है बढ़ावरा ल्ट कहलें एक आपको मैप में रेंडम ली आप जो प्लावर वाला प्वाला पॉइंट जो भी है वह आपको तो मिलने वाला गए ठीक है तो आपको जो क्या करना है जैसे आपको फ्लावर वाला जो पॉइंट लोगन जो भी आपको मिल जाएगा तो आप जो यहां पर एक फिमेल का उंडल साथ में एक स्केटबोर्ट को जो यहां से अब रिडिम लगा सब्सक्राइब तो यहां पर रि मेल का जो हैं पर और पैंट अपर और बॉटम जो हैं पर आपको देखने को मिल जाएगा तो इसे होफ आपको सार जो कलेंडर समझ वे आ गया होगा कुछी भी समझ वे नहीं आता है आप में जो कॉमेंट सेक्ट में पूश सकते हो सब्सक्राइब नहीं कि है अगर आपने आप